Hi everyone, hope कि तुम लोग सब की पढ़ाई काफी अच्छी चल रही होगी जैसा कि तुम लोग जानते हो WBJ का एक्जाम अभी सिफ 10 दिन दूर है तो तुम लोगों में से काफी सारे बच्चे में से WBJ में math section के बारे में पूछ रहके कि हमें उसे कैसे attempt करना चाहिए हमारी क्या strategy रहनी चाहिए math section के अंदर ताकि हमारा score maximize हो सके तो तीन tips पर तुम्हें देना चाहती हूँ math section में ताकि हमारा score maximize हो सके और जिससे कि तुम उतने last 10 days को काफी अच्छे से utilize कर सको उस चीज को achieve करने में फर्स्ट important tip है हमारी speed WBJE में math section के अंदर 75 questions होते हैं जो कि तुम्हें 2 गंटे में solve करने हैं तो वाप इस speed काफी जादा important role play करती है तो अगर तुम्हारी practice नहीं है 2 गंटे में 75 plus questions प्राक्टिस करने की तो WBJE exam के अंदर तुम्हें लग सकता है कि कितने सारे questions हैं और तुम्हारे शायद सारे questions attempt भी ना हो इसलिए तुम्हें अपने last के 10 days में ये करना है कि 2 गंटे का slot रोज के रोज लगाना है एक 11 बज़े सुभे से लेके 1 बज़े तक और उसमें तुम्हें 75 plus questions की practice करनी है ताकि WPJ exam के दिन तुम्हें ये ना लगे कि कितने सारे questions हैं और मैं सारे questions को attempt कैसे करने वाला हूँ Second important tip है हमारी formula तुम्हें सारे formula काफी अच्छे से याद होने चाहिए तुम्हारा कोई भी question इस वज़े से नहीं चूटना चाहिए कि मुझे वा formula अच्छे से याद नहीं था तो ये ज़ें ensure करना कि तुम हर एक chapter के formula काफी अच्छे से याद कर रहे हो और third important चीज़ आती है हमारी एक chapter जो कि है conic section WPJ में conic section का weightage काफी जादा है around 15 to 16 marks की question specifically conic section से ही आते हैं although 2021 में conic section से इतने questions नहीं आये थे but on an average हर साल आते हैं तो इसी लिए तुम्हें ये चीज़ ensure करनी है कि last के 10 days में तुम conic section को काफी अच्छे से कर रहे हो specifically straight lines और circles को तुम्हें काफी in depth जाके करना है क्योंकि अगर तुम्हें straight lines और circles अच्छे से नहीं आता होगा तो तुम्हें parabola, ellipse, hyperbola भी उतने अच्छे से नहीं आएगा तो last के 10 days में इन 5 chapters को काफी अच्छे से revise कर लेना उनकी साथ जो तुमने अपने प्लान की हैं other chapters को